दोस्तो आज हमारे पास ये माइक्रोडे कंपनी का 850 SEBZ करके एक साइन वियो इन्वेटर आया है ये काफी पुराणा मोडल है दोस्तो लगवग 2012 का ये इन्वेटर है इस इन्वेटर पे मैं वीडियो शिर्फ इसलिए बना रहा हूं दोस्तो क्योंकि इसका जो सोफ स्टार्ट है वो काफी अच्छा है सोफ स्टार्ट इसका बहुत ही अच्छा दियावा है इस इन्वेटर के अंदर सोफ स्टार्ट का क्या रोल है सोफ स्टार्ट कैसे काम करता है और सोफ स्टार्ट को हम कैसे इस soft start का फाइदा उठा सकते हैं कहां ये हमारे काम आता है उस चीज़ को यहाँ पे हम समझेंगे एक DSO भी मैंने यहाँ पे लगाया त्याकि हम soft start की जो waveform है उनको यहाँ पे समझ सकें और बाद में मेरा जो यह setup है यह जो हमारी testing jig है इस पे भी हम समझेंगे पहले उसके बाद हम DSO पे जाएंगे दोस्तो सबसे पहले मैं आपको एक problem बढ़ाता हूँ जो normally आप लोगों को face करने को मिलती है फिल्ड में दोस्तो हमारा inverter on है और inverter on है हमारा backup mode पे light नहीं है और inverter on है उस condition में अगर हमने motor का switch on कर दिया तो कई बर क्या होता है हमारा inverter overload या short circuit की protection में चला जाता है यानकी तुरंत जो है beep sound करेगा, overload दिखाएगा और बंद हो जाएगा या फिर short circuit की condition में चला जाएगा ऐसी condition में क्या होता है अगर हमारी motor mains mode पे चल रही है और तुरंत हमारी light चली जाती है तो उस case में वो हमारा overload पे नहीं जाता है वो चलती रहती है क्योंकि motor का जो momentum है वो बना रहता है और motor current जादा नहीं लेती है लेकिन अगर हमारा inverter on है और हमने motor को on किया तो उस case में motor हमारी बंद होती है जैसे ही on करते है तो motor और या भी कोई भी inductive load है वो आपका interest current लेता है starting current लेता है जो की 200 से 300% तक load लेता है और inverter के अंदर ये protection होती है कि जब 300% जाएगा तो वो आपका short circuit माना जाएगा और वो उस protection में चला जाएगा और 100% से उपर जी पे जाता है तो overload पे चला जाता है तो जब 1500-200 या 300% तक load हमारा जाएगा तो हमारा inverter protection पे चला जाता है लेकिन running condition में ऐसा नहीं होता है mains mode पे हमारी motor चल रही है light चले गई तो motor का momentum बनावा था उसने interest current या starting current नहीं लिया तो हमारी running पे चलती रहती है लेकिन backup mode पे हमने inverter हमारा own है और उस time पे हमने motor को own कर दिया तो वो protection पे चली जाती है overload या short circuit की दोस्तों उस case में क्या करेंगे उस case में आप कैसे own कर सकते हैं आप क्या करें पहले inverter को आप off कर दें और motor का जो switch है उसको आप own कर दें उसके बाद अगर आप inverter को आके own करेंगे तो वो motor आपकी चलने लगेगी overload या short circuit की protection पे नहीं जाती है और वो भी उस case में possible है जिस inverter का soft start आपका काफी अच्छा होता है soft start क्या होता उसको समझते हैं और फिर ऐसा कैसे possible है उसको भी समझते हैं दोस्तों यह sine wave inverter है यह मैंने यहाँ पे क्या क्या है देखाता हूँ आपको यह मैंने इसकी output यहाँ पे connect कर दिया है जहाँ पे हमारा output का volt meter है और यह हमारा load connected है output से मैंने step down transformer लगा दिया है 0-12 volt का और उस पे मैंने यह probe connect कर दिया है ताकि मैं DSO पे इसकी पेले देखते हैं इसको on करता हूँ मैं आप यहाँ पे मैसूस करें कि इसकी output जो है दीरे दीरे ग्रेजुली दीरे दीरे आउट्पूट वोल्टेज बढ़ती है या अचानक से पूरी वोल्टेज आती है उसको आप यहाँ पे मैसूस करें अब यह मैंने ओप कर दिया inverter को अब मैं inverter को on करता हूँ आप इस needle को जान से देखेंगे तो यह वोल्टेज दीरे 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 बनते वे आपकी 230 जितनी भी है वो आती है फिर से बंद करता हूँ मैं यह वोल्टेज दीरे दीरे बनेगी इसको हम बोलते है अब से दीरे दीरे वोल्टेज यहां पे बिल्ट अब हुई है बीस वोल्ट पचास वोल्ट अशी 100 130 1500 200 ऐसे 230 ऐसे करके यह वोल्टेज बनती है इसको सोब साट बोलते है यह सभी इन्मेंटरस में होती है कुछ में यह बहुत जल्दी यह जो है आपकी 220 तीसक आ आती है यह मैं और आपको दुसरे त्रिक ही दिखाता हूं अभी में सेंस करेगा देखिए में सेंस कर लिया है अब यह में मोड पर चार्जिंग भी यहां पर आ गई है अब आप आउटपूट वोल्टेज को देखें कि लाइट जैसे ही जाएगी बैक अप मोड पर यह आएगा तो तुरुंत आपका बैक अप मोड में आएगा तो घ्री धिर आएगा देखिए एक पर यह नीडल नीचे जाएगी फिर से धीर धीर वोल्टेज यह बिल्टप करेगी यह नीचे जाती है फिर बिल्टप करती है यह भी सोफ स्टार्ट है चेंज और जब हमारा यूप्यस पर मैं इसको कर देता हूं पहले inverter mode फिर से देखते हैं ताकि हमारे को अच्छे से समझ में आ जाए फिर हम इसको UPS mode पर भी करके इसको check करेंगे यह अभी mains mode पर आ गया है दोस्तों अभी inverter mode पर है जैसे mains इसको मैं उप करूँगा ये आपका धीरे धीरे वोल्टेज बनेगी देखिए नीडल पूरी नीचे जाती है फिर से वाप पिस आती है अब मैं क्या करता हूं दोस्तों इसको यूपेस मोड पे कर देता हूं इसका जो स्विच है उसको दोस्तों ये यूपेस मोड पे है एक पर फिर से हम यूपेस मोड पे देखेंगे फिर इन्वर्टर मोड पे देखेंगे ताकि हमारी जो है ये क्लेर्टी आजाए कि इसमें डिफरेंस क्या है फिर स्कोप पे भी चलेंगे यूपेस मोड पे है में में मोड पे चल रहा है चार्जिंग कर रहा है मैं इसको अभी तुरुंत जो है दोस्तो बैक अप मोड पे लेके आँगा तो यह जो निडल है यह आपकी यहीं से आपकी वोल्टेज बिल्ट अप हो जाएगी बन जाएगी बजाए कि यह निच्चे जाके बिल्कुल दुबारा से सोफ स्टाट करें यह यूपेस मोड पे देखें यह यहीं इनवर्टर मोड पे मैं यहाँ पे दोस्तो कर देता हूँ अब यह इनवर्टर मोड पे है और यहाँ पे मेंस मोड पे है अब दोस्तो मैं क्या करता हूँ यहाँ जैसे ही इसको मैं बैक अप मोड पे लेके आँगा तो यह निडल की तरह आप देखेंगे तो यह बिल्कुल नीचे से स्टार्ट होके आएगे निल देखिए ये निल बिल्कुल जीरो पे जाती है और फिर से आपका जो है voltage built up होती है इसको soft start बोलते हैं धीरी धीरे आपका voltage built up करना है ये inverter mode पे था पहले UPS mode पे मैंने आप लोगों को बताया अब दोस्तों क्या करेंगे इन्पूट को इसने बाइपास करके आउटपूट पे निकाल दिया है तो ये बेसिकली इन्पूट की ही waveform है जो बाइपास होके हमारे को inverter की output पे मिल रही है अब दोस्तों जैसे ही मैं इसको मैंस को disconnect करूँगा तो ये आपका backup mode पे आ जाएगा लेकिन ये वेफों जो है gradually यानि कि धीरे धीरे विल्ट अप होंगी जिसको हम soft start बोलते हैं ये अभी inverter mode पे है देखेगा द्यान से ये जो waveform है ये धीरे धीरे विल्ट अप होके ज्यादा हुई है कम से ज्यादा यानि कि voltage जो है 0, 20, 30, 50, 100, 200 ऐसे करके न वोल्टेज धीरे धीरे आपकी विल्ट अप होई है ये inverter mode पे है इसको मैं और भी अच्छे तरीक केसे समझाने की कोशिश करूँगा ताकि हमारे को और अच्छे केसे ये समझ में आ जाए लेकिन एक पर फिर से इसको देख लेते हैं जैसे में इसको मैंने disconnect किया तो backup mode पे battery mode पे इसकी output voltage बनती है वो धीरे धीरे built up होती है ये inverter mode पे था और आपका UPS mode पे कैसा होता है मैं इसको UPS mode पे पहले कर लेता हूँ ये मैंने UPS mode पे मैं इसको कर दिया है और अभी मैं इसको charging mode पे डाल रहा हूँ अभी ये charging पे आ गया है और मैंस को बाइपास किया हुआ है अब जैसे ही मैं मैंस को connect करूँगा तो यहां पर यह सोब स्टार्ट नहीं दिखाएगा तुरंत वोल्टेज बिल्ट अप हो जाएगी अब आप महसूस कर सकते हैं कि देखी वोल्टेज धीरे से एकदम से नहीं इसमें बिल्ट अप होई एकदम से बिल्ट अप होई है ग्रेज्विली धीरे-धीरे स्टार्ट के साथ यह वोल्टेज नहीं बनी है ताकि हमारे कंप्यूटर बगारा जो भी आपके सोफिस्टिकेट जो आपके अपलाइंस है वो रिबूट ना हो वो एकदम से बंद ना हो इसलि को सब्सक्राइब कर दिए ताकि हमारे को यहां पर यहां पर ihr changeいきます तो यहां पर मियुद्वी करने की कोशिश कर Where ताकि हम इसको अच्छे से समझ सकें यह देखें दोस्तों यह यहाँ पर लाइट आई भी थी मेंस मोड पर था जैसे मैंने लाइट को डिस्क्नेट किया तो यह बैकप मोड पर बैटरी मोड पर इसकी आउटपूट पर फों थी यह स्टार्टिंग पर देखें धीरे-धीरे- मोड था यह यहाँ पर चेंज ओर है और एकदम से इसकी जो वोल्टेज है वो दीरे-दीरे इसका जो साइकल है उसका एंप्लिटूट बढ़ते-बढ़ते-बढ़ते-बढ़ते आपका काफी टाइम में जाके यह देखें काफी टाइम जो है इतने टाइम के बाद यह है इ वो आपका दीरी-दीरे मोटर घूमना स्टाट होगी फिर उसको चालैसोट मेलेगी फिर शाट फिर असी वोल्ट तो दीरे-दीरे मोटर घूमती जाएगी उसका रPD म दीर बढ़ता जाएगा यानिकि उसका मोमेंटम जो है वो यहाँ पर काम आ जाएगा और वो एकदम से ज्यादा करेंट कंड लेगी क्योंकि उसको वोल्टेज ज्यादा नहीं मेलिए बीच वोल्ट पर इतना उसको करन लेना उतन्य ले सकती है फिर दिर दरे 4-6-8 तो इतने टैंप में धिर दरे उसको समझने की कोशिज करेंगे अब इसको मैं पहले charging पे ले आता हूं मेंस को supply कनेक्ट कर देता हूं यह मेंस आ गई है यहां पर आप इसको backup मोड पे हम चेक करेंगे और मैं इसको hold करने की कोशिज करूंगा यह देखिए अब यह UPS mode पे था तो इसने gradually soft start इसने नहीं लिया और इस case में देखिए यह आपकी voltage तुरंत built up हो गई है जो भी इसका चेंज़ ओर टाइम है दस मिली सेकंड या 20 मिली सेकंड जो भी है चेंज़ ओर के उपर मैंने एक वीडियो पहले बनाई हुई है उसको आप देख सकते हैं चेंज़ ओर टाइम को कैसे calculate कर देखिए यह voltage में इस थी और तुरंत जो है backup mode पे पूरी voltage यहां पे built up हो गई है यह swap start नहीं है लेकिन एक इसका फाइदा है अगर running condition में हमारी motor है और एकदम से light जाती है तो उस case में उसका momentum काम आएगा और वो नहीं करेगी लेकिन UPS mode पे अगर आपका है और आपका एकदम से light जाती है तो वो क्या होगा एकदम से voltage पूरी बनती है ताकि आपके computer वगड़ा reboot ना हूँ इस case में अगर running condition में हमारी motor है तो वो आपकी चलती रह लोड़ें उसके बाद inverter को सामने से on करें तब आपका जो है voltage अच्छी तरीके से built up होगी gradually तो आपकी वो motor या किसी भी लोड़ की वज़े से इंडर्स करेंट की वज़े से ओर लोड़ पे या source circuit पे जाने की सम्भावना काफी कम हो जाती है दोस्तों मैं अब इसको starting से एक इसको मैंने बंद कर दिया है output voltage इसकी 0 हो गये अब जैसे ही मैं सामने से on करूंगा तो output voltage कैसे built up होती हूँ वो समझते हैं अब यह देखिए मैंने on किया on करते ही voltage विरिकुल धीरी धीरे इसको soft start बोलते हैं जिसके वज़े से हमारा जो है जिसका interest current ज्यादा है या starting current ज्यादा है वो load आपका यहां से यहां इतने time के अंदर धीरी धीरे उसका momentum आएगा और वो current ज्यादा एक दम से नहीं ले पाएगा जिससे वो है overload या short circuit की protection में दोस्तों नहीं जाएगा तो अगर ऐसा कोई load अगर आपके पास है कि जिसका running current तो कम है लेकिन interest current या आपका starting current जादा है तो उस तरह के load को आप on कैसे करेंगे backup mode पे light नहीं है उसके इंडिज में पहले उस load को आप उसके switch को on कर दें उसके बाद आप inverter के पा आपका running current जिसका कम है और interest जादा है वो आपका inverter पे चल जाएगा दोस्तों और दोस्तों आगे भी में इस तरह की वीडियो बनाता रहूंगा और हमारे चैनल में काफी सारी वीडियोज है तो theoretical भी है प्रैक्टिकल भी है और home appliances के repairing के वीडियोज भी है तो हमारे चैनल की चैनल की playlist पे जाके आप वो बाकी सभी वीडियोज को देख सकते हैं अगर आपको हमारे वीडियोज प्रसंद आते हैं तो उनको लाइक और शेयर जरूर करें ठेंक्यू दोस्तों